Hello all the future officers, I welcome you all on Study Funda. My name is Parveen Saini, I am CEO and founder of Study Funda. Today we will discuss the one of the most important topic of your geography mapping course, which is your national parks in India. दोस्तों ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला टॉपिक है National Parks. बहुत सारे National Park है आपके इंडिया में, और पेपर में जब National Park के ऊपर क्वेश्चन आ जाता है तो बहुत सारे बच्चे आंसर क्वेश्चन का जो है गलत करके आते हैं। मेरी कोशिश ये रहेगी कि ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए, सभी क्वेश्चन इसमें मैंने सॉल्व करवाए हैं। ऑलमोस्ट 20 टू 25 क्वेश्चन जब आप सॉल्व कर लोगे तो आपको एक अच्छे से अलग से कॉन्फिडेंस आएगा, और बिलीव मी ये वीडियो देखने के बाद आपका National Park से कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। This series is very very much helpful in CAPF, CDS, CSE, NDA, AFCAT and SSC exam, या और भी कोई आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी जो है सीरीज हेल्पफुल आपके रहेगी, ठीक है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको हमारे Free Telegram Group में मिल जाएगा, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे चैनल का, वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। So let's begin. National parks in India, आप इतने सारे National Park हैं, लेकिन कुछ National Park ऐसे हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन आए हैं और आगे भी आने के चांसेस हैं। कुछ National Park ऐसे हैं जिनकी importance थोड़ी सी कम है, अगर आप उनको याद नहीं भी रख पाते तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट हम कोशिश करेंगे कि आप majority of the national parks को आप याद करके रखो, ताकि एग्जाम में कोई भी अगर आपका क्वेश्चन आता है तो आप उसको जो है बिल्कुल सही करके आओगे, ठीक है। हम पहले जो है नॉर्थ ईस्ट के जो National Park है इनको हम अलग से जो है, एक अलग से पीपीटी मैंने यहाँ पे आपकी बनाई है यहाँ पे, तो इसमें हम डिस्कस यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है। बाकी हम National Park सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से करेंगे। प्लीज़ इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना है विदाउट स्किपिंग, और जो दो तीन क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं वो आपको जो है उसका आंसर आपको देना है कमेंट में, ठीक है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जम्मू एंड कश्मीर के बारे में। जम्मू एंड कश्मीर में आपके चार इंपॉर्टेंट, जम्मू एंड कश्मीर का जो ये रीजन है पूरा यहाँ पे, इसमें आपके चार इंपॉर्टेंट National Parks है, तीन आपके जम्मू में है, एक आपका लद्दाख में है, ठीक है। जम्मू में आपका पड़ता है सलीम अली National Park. ये जितने भी हैं सबके पीछे मैंने National Park नहीं लिखा है, तो ऑब्वियसली है कि सभी National Park ही हैं, ठीक है। इसमें कोई Wildlife Sanctuary वगैरह नहीं है, सब इसमें National Parks हैं। तो सबसे पहला है आपका सलीम अली National Park, दूसरा है दाचिंगम National Park, तीसरा है किश्तवाड़ National Park, ठीक है। उसके बाद लद्दाख में आपका पड़ता है Hemis National Park. Hemis National Park जो है इंडिया का बिगेस्ट National Park है इन साइज, एरिया में बहुत ज़्यादा बड़ा है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं लेफ्ट की तरफ, तो राजस्थान की तरफ चलते हैं। राजस्थान में आपके पांच National Park है। पहला है आपका सरिस्का, दूसरा है आपका डेजर्ट National Park, तीसरा है रणथंभौर, चौथा है केवलादेव घाना, पांचवा है मुकुंदरा हिल्स, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये उठता है गाइज कि सर आपने इनकी लोकेशन तो हमें बताई इनकी कौन से कहाँ पे क्या है, और अगर बाई चांस नॉर्थ से साउथ लगाने आगे किसको नॉर्थ से साउथ लगाओ तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व आप कर पाओगे। तो उसके लिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इतना भी पता है कि फलाना National Park इस स्टेट के अंदर है तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ। क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे आप खुद ही देख लेना, ठीक है। अगला आपका है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो है दस National Park आपके आते हैं टोटल। पहला है आपका बांधवगढ़ National Park, दूसरा है पन्ना, तीसरा है कान्हा National Park, चौथा है संजय संजय National Park, पांचवा है one Vihar National Park. One Vihar National Park Bhopal के पास में आपका। देन आपका पेंच National Park है, ये दोनों जो है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे पड़ता है, दोनों में स्टेट में काउंट होता है, ठीक है। देन है आपका Satpura National Park, dinosaur National Park, fossil National Park और माधव National Park. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान आपने दिया होगा कि मैंने कुछ चीज़ों को जो है येलो के अंदर वो किया हुआ है, मार्क किया हुआ है। तो येलो वाले जितने भी मार्क्ड हैं इनको आपको एटलीस्ट याद रखना है। अगर इनको भी याद नहीं रखोगे फिर आपके क्वेश्चन गलत होने के चांस हो जाएंगे। सिर्फ इनको याद आप कर लोगे तो भी आपका क्वेश्चन ठीक हो जाएगा, ठीक है। गुजरात के अंदर आपका आता है गिर National Park, देन आपका आता है मरीन, देन आपका आता है ब्लैक बक और फिर वंसा National Park, ठीक है। महाराष्ट्र की अगर बात करूँ टोटल छः National Park है। चंदोली National Park है, पेंच National Park है, ताडोबा National Park है, गुगामल National Park, नावेगांव और संजय गांधी, ठीक है। ये आपके यहाँ पे पड़ते हैं। गोवा में सिर्फ एक National Park है आपका, भगवान महावीर National Park, या फिर इसको मोलम National Park के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कर्नाटका में आपका आंशी, बांदीपुर, कुद्रेमुख, बनेरघट्टा और नागरहोल National Park, जिसको राजीव गांधी के नाम से भी जाना जाता है। केरला की अगर बात करूँ, पेरियार National Park है, साइलेंट वैली है, एराविकुलम है, अनाईमुडी शोला है, मथी केटन शोला है और पराम्बिकुलम शोला है। अब आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये है कि शोला क्या है, क्या होता है शोला, इसको आपको एक्सप्लेन करना है कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। तमिलनाडु की अगर बात करूँ, मुकुर मुकुर्थी है, गुंडी है, उसके बाद मरीन मन्नार मरी, मरीन है, मुदुमलाई है और इंदिरा गांधी अन्नामलाई National Park है। श्री वेंकटेश्वरा, राजीव गांधी और पापीकोंडा जो है आपका आंध्र प्रदेश के अंदर है। ऊपर जब आप चलेंगे तो ये वाला आपका ते, तेलंगाना का आ जाता है। यहाँ पे कासु ब्रह्मानंदी रेड्डी National Park है, मुरुगावी और महावीर हरीना वनस्थली। अब इनमें इतना ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, कुछ जो येलो में मैंने मार्क किया एटलीस्ट वो तो आप पढ़ लेना, ठीक है। देन आपका है गुरु घासीदास National Park, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Last year C S F A C L D C में इसका क्वेश्चन आया था, करंट अफेयर का था। संजय National Park का नाम जो है चेंज करके जो है गुरु घासीदास National Park जो है कर दिया गया था। कांगेर घाटी है आपका और इंद्रावती है, ये तीनों तो याद कर लो यार, दिल में बसा लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन इनके ऊपर आए हैं। इंद्रावती का मैंने आपको जो Mahanadi वाली वीडियो बताई बनाई थी उसमें बताया था मैंने, यहाँ पे आपका इंद्रावती National Park पड़ता है और यहाँ से इंद्रावती नदी भी जो है आपकी फ्लो करती है। तो क्वेश्चन नंबर टू है आज का, इंद्रावती जो रिवर है, ठीक है, वो कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, आपको बताना है इंद्रावती के बारे में, ठीक है। ऊपर बढ़ते हैं आपका उड़ीसा में चलते हैं। उड़ीसा में आपके दो हैं, भीतरकनिका National Park और सिमलीपाल National Park, ठीक है। सिमला सिमलीपाल का जो है लास्ट मैंने बायोस्फीयर रिजर्व में भी आपको बताया था, यहाँ पे आपका सिमलीपाल पड़ता है और भीतरकनिका भी जो है आपका इस वाले रीजन में आपका पड़ता है, ठीक है। अब आते हैं वेस्ट बंगाल के ऊपर, ये भी काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका बक्सा National Park जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइगर रिजर्व भी आपका बक्सा टाइगर रिजर्व। गोरुमारा के नाम से एक National Park है, नियोरा वैली National Park बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, येलो में मार्क किया तो डेफिनेटली याद रखना है आपको। सिंगालिया National Park है, देन सुंदरबन National Park है और सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व भी है। जल्दापारा जो है ये भी एक National Park है आपका वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक है।
अब आपका ऊपर आ जाते हैं, ऊपर आपका आता है सिक्किम में कंचनजंगा National Park है, एक आपको याद रखना है। वाल्मीकि National Park सिर्फ अकेला एकमात्र National Park है बिहार के अंदर। झारखंड में एक है बेतला National Park, ये भी आपको याद रखना है। उत्तराखंड में एक ही पड़ता है आपका दुधवा National Park, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना गाइस, ठीक है। हरियाणा में दो है, कालेश्वर National Park और Sultanpur National Park. Although question बहुत रेयरली इसमें आता है, बट आपको याद रखना है। देन आपका आता है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में दो इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, पिन वैली National Park और ग्रेट हिमालयाज National Park, ठीक है। जब आप मनाली जाएंगे तो रास्ते में एक अलग एक टनल आती है, वहाँ से आपका जो है एक रास्ता अलग चला जाता है ग्रेट हिमालय National Park को। उत्तराखंड में आपका राजा जी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एलिफेंट्स के लिए काफ़ी फेमस है ये National Park. आपका जो रीजन है उत्तराखंड में हरिद्वार, ऋषिकेश, देहरादून वाला, ये सब जो है उत्तराखंड के राजा जी National Park के अंडर आता है। गोविंद National Park है, गंगोत्री National Park है। देन आपके तीन इंपॉर्टेंट है, जिम कॉर्बेट National Park बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री है आज का, जिम कॉर्बेट National Park को जो है किस नाम से और जाना जाता है, ठीक है। और जिम कॉर्बेट National Park के अगर फैक्ट के बारे में बात करूं तो it is the first National Park of India, और इसका जो दूसरा नाम है वो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका वो। नंदा देवी National Park बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वैली ऑफ फ्लावर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब नंदा देवी जो है वो आपका ऊपर पड़ता है यहाँ पे इस वाले रीजन में, यहाँ पे इस साइड, जस्ट अ सेकेंड, और इसी रीजन में आपके दोनों पड़ते हैं, नंदा देवी भी और वैली ऑफ फ्लावर भी। जो जिम कॉर्बेट है वो आपका नीचे पड़ता है इधर, ठीक है, उत्तर प्रदेश के बॉर्डर से ऊपर। अब ये हुआ यहाँ पे इनके बारे में अब हम पढ़ेंगे जो है अलग से। मैं चाहता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट के हम एक बार अलग से करें, क्योंकि सिविल सर्विस में काफ़ी सारे क्वेश्चन आ जाते हैं तो बच्चे वहाँ पे गलत कर देते हैं क्वेश्चन, तो हम नॉर्थ ईस्ट को यहाँ से पढ़ेंगे इस स्लाइड से, ठीक है। अगेन यहाँ पे कंचनजंगा सिक्किम के अंदर है, न्योरा वैली यहाँ पे आपका पड़ता है, पिन पॉइंट लोकेशन आपकी पता चल गई, सिक्किम और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर के बिल्कुल पास आपका न्योरा वैली है। जल्दापारा यहाँ पे आपका, और बक्सा टाइगर रिजर्व और National Park जो है आपका यहाँ पे है, ठीक है। हालांकि इसमें हम एक दो Wildlife Sanctuary पढ़ लेंगे, कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है तो वो भी आपका गलत नहीं होना चाहिए। मेघालय के अंदर आपका नोकरेक National Park है। इसके बाद आपका जो आपका है ये आ, क्या नाम है इसका, मणिपुर में आपका काइबुल लमजाओ National Park है, लोकतक लेक यहाँ पे पड़ती है फेमस। उसके बाद आपका असम के अंदर काफ़ी सारे National Park है, मानस National Park एक है, देन आपका ओरांग National Park है, पोबितोरा Wildlife Sanctuary आपकी यहाँ पे है, ठीक है। सोनाई रुपाई Wildlife Sanctuary है, पक्के टाइगर रिजर्व आपका इसमें पड़ता है अरुणाचल प्रदेश में, नामेरी National Park जो है असम में है, काजीरंगा है, माउलिंग National Park है, दिबांग Wildlife Sanctuary है आपकी, डिब्रू साइखोवा National Park है, नामदाफा National Park है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में दो है, पहला है आपका माउलिंग, दूसरा है आपका नामदाफा, याद रखना है आपको, ठीक है। उसके बाद इसमें एक ही है आपका नोकरेक National Park. अब थोड़ा वापस चलते हैं क्योंकि इसमें कुछ National Park जो है रह गए हैं आपके। अरुणाचल प्रदेश में माउलिंग और नामदाफा है, असम में मानस, नामेरी, काजीरंगा, राजीव गांधी ओरांग और डिब्रू साइखोवा, ठीक है। ये येलो वाले जो मार्क किए हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नागालैंड में इंटाकी National Park है आपका, मेघालय में बाला फाकरम और नोकरेक है, दो हैं गाइस। मणिपुर में काइबुल लमजाओ और सिरोही है। हाँ, एक सेकंड इसमें यार एक चीज़ रहेगी, जस्ट अ सेकंड।
एक क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, ऑल्दो मैंने मेंशन इसमें किया था बट आई थिंक सेव करने में थोड़ा सा इशू हुआ है। अभी दो तीन दिन पहले ही जो है असम का सिक्स्थ National Park जो है बना है आपका, असम का सिक्स्थ National Park, ठीक है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका है, असम का सिक्स National Park कौन सा है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, अभी बना है, ठीक है। तो सी ए पी एफ और एन डी ए या फिर CDS, इन तीनों एग्जाम में किसी में भी आ सकता है, और CDS में तो मुझे लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट चांसेस है, आ ही जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो छठा National Park कौन सा बना है असम के अंदर वो आपको बताना है। मैं स्लाइड जब आपको प्रोवाइड करूंगा तो उसमें हम ऐड करके इसमें देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद क्या बचा आपका, मिजोरम का बचा मुरलिन और फाग फागनपुई National Park आपका है, त्रिपुरा में आपका बिसोन और क्लाउडेड लियोपार्ड जो है, ठीक है। उसके बाद आपका अंडमान एंड निकोबार के कुछ देख लेते हैं, यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट है, गलथिया है एक, माउंट हैरियट है, ये सारे याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप में दो करने हैं आपको यहाँ पे, गा-, महात्मा गांधी मरीन वाला कर लेना, बाकी नो है यहाँ पे टोटल, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन देखते हैं, आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लैरिटी मिली क्वेश्चन से, ठीक है। ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं। अब देखो ये चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी करके याद करनी है, मैं आपको बताता हूँ। अब इतने सारे National Park हैं, हर एक स्टेट के एक एक दो दो तो आप एटलीस्ट कर ही सकते हो, और ज़्यादा नहीं है, कुछ ही स्टेट ऐसे हैं जिसमें दो तीन है, बाकी सब में एक एक दो दो ही आपको करना है। देखो जम्मू कश्मीर में आपको ये सारे कर लो यार, इंपॉर्टेंट है, कभी भी क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से, ठीक है। राजस्थान में सरिस्का और केवलादेव देव कर लो बस, ठीक है। बाकी रणथंभौर पे बहुत रेयर आता है। मध्य प्रदेश में पन्ना, कान्हा, वन विहार और पेंच, ये चार कर लो। गुजरात में गिर हो गया आपका, यहाँ पे पेंच हो गया, ठीक है ना। उसके बाद बांदीपुर हो गया, बनेरघट्टा और नागरहोल हो गया, पेरियार साइलेंट वैली हो गया, ये तो रिवर भी है इनके नाम पे, तो आप इजीली इनको याद कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन देखते चलो पहले। अब इनमें जो है एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि क्वेश्चन सोल्व करते टाइम आपको एक चीज़ ध्यान में ये रखनी है, जब तक आप एलिमिनेशन मेथड का यूज़ नहीं करोगे आप क्वेश्चन सोल्व करना बहुत ही मुश्किल आपके लिए हो जाएगा। और थोड़ा सा आप अगर माइंड अप्लाई इसमें करोगे तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन कोई आपका गलत नहीं होगा। चलिए शुरू करते हैं। इधर आपके National Park के नाम दिए हुए हैं अलग अलग, ठीक है, और इधर आपका जो है National Park दिया हुआ है कि इमेजेस दिए हुए हैं। आपको मैच द फॉलोइंग करनी है कि चौथे नंबर पे कौन सा है, तीसरे पे कौन सा है, ऐसे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कॉर्बेट National Park. कॉर्बेट इतना ज़्यादा फेमस है यार, कुछ भी याद नहीं है, हमने बहुत बार पढ़ा है कॉर्बेट, ठीक है। जिम कॉर्बेट वाला National Park ही है। तो देखो इसमें तीन नंबर नहीं हो सकता, एक नंबर नहीं हो सकता, दो नंबर नहीं हो सकता। हमें पता है उत्तराखंड के अंदर है, तो उत्तराखंड के हमें लोकेशन भी पता है, नेपाल के पास में है। तो आपका ये वाला हो गया आपका चौथा नंबर, यानी ए का हो गया आपका फोर। अब ऑप्शन में देखो ए का फोर कौन कौन से में है, इसमें भी ए का फोर नहीं है, इसमें भी नहीं है, दोनों काट दो। यहाँ से अब हमें पता चल गया ए का तो फोर है आपका, और बी का कितना है यहाँ पे, डी का, सॉरी डी का हमें टू मिल गया। डी कौन सा है, कान्हा है। कान्हा मैंने आपको बताया था मध्य प्रदेश में है, तो यानी आप इसको भी एलिमिनेट कर सकते हो। ये वाला जो दूसरा ऑप्शन है आपका, यहाँ पे आपका आंसर आपका आ गया, ठीक है। आंसर आने से आपका पता चल गया आपको कि दूसरे वाला जो है ये कान्हा वाला, कान्हा National Park है। उसके बाद हमें देखना न्योरा वैली और बेतला। मैंने आपको बताया था झारखंड में अकेला एक National Park है, जो कि बेतला National Park है, ठीक है। तो एक नंबर क्या हुआ आपका, बेतला हो गया, तो सी का आपका वन हो जाएगा, ठीक है ना। तो सी का वन अगर आपका आ गया तो ऑटोमेटिकली आपका कान्हा जो है मध्य प्रदेश का हो ही चुका है। न्योरा वैली जो है आपका ये आ गया, न्योरा वैली अभी कराया था थोड़ी देर पहले, ठीक है ना, वेस्ट बंगाल में है आपका। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Arrange the following national park of India from north to south direction. CAPF 2015 का क्वेश्चन है ये, सीएपीएफ 2017 का क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है सीएपीएफ के। चलो अब इसमें बोलता है इंद्रावती National Park नॉर्थ से साउथ लगाना है। सबसे पहले तो यही चीज़ देखनी है हमें कि भाई कहाँ से लगेगा, ठीक है, नॉर्थ से साउथ लगेगा मान लो फॉर एग्जांपल, या फिर हम इंद्रावती नॉर्थ से साउथ लगेगा तो सभी National Park एक बार देखेंगे हम कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है। पहला है आपका इंद्रावती National Park दिया हुआ है, नागरहोल National Park दिया हुआ है, कॉर्बेट National Park दिया हुआ है, माधव National Park आपका इसमें दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें कौन, कौन से National Park का पता है। कॉर्बेट का हमें पता है कि भाई उत्तराखंड में है, ठीक है ना, कॉर्बेट National Park, ये रहा आपका जिम कॉर्बेट। उसके बाद दूसरी चीज़ देखनी है हमें कि इनमें से कोई और नाम ऐसा है कि जो उत्तराखंड से ऊपर का है, तो उत्तराखंड से ऊपर का इसमें कोई नहीं है। अब यहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो सकती है माधव ने-, माधव National Park के अंदर कि यार ये कौन सा आ गया, ठीक है। तो माधव को अभी हम होल्ड पे रखते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। दूसरा हमें पता है नागरहोल जो है वो सबसे साउथ का है, मैंने बताया था आपको नागरहोल जो है आपका वो सबसे साउथ का है और कर्नाटका में पड़ता है, ठीक है। तो नागरहोल का आ जाएगा आपका सेकंड, तो यानी सबसे शुरुआत जो होगी वो थ्री से होगी और एंड जो होगा वो टू से होगा। देखो इसमें कौन कौन सा ऑप्शन है, थ्री से शुरुआत हो रही है, एंड टू पे एक ही ऑप्शन आपका बचता है, ऑप्शन सी आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। बाकी माधव वाला जो है आपका माधव National Park ये आपका है मध्य प्रदेश के अंदर, माधव मध्य कर लो यार ऐसे थोड़ा थोड़ा याद है ना, हो जाएगा। चलो अगला है मैच द फॉलोइंग करना है नियरेस्ट National Park और Wildlife Sanctuary के साथ, ठीक है। अब ये यहाँ पे सिटी के नाम दे रखे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जो है आपके दिए हैं Wildlife Sanctuary या National Park के नाम। अब इसमें हमने दो पढ़े हैं, पेंच हमने पढ़ा है, सरिस्का हमने पढ़ा है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ गाइस थोड़ी थोड़ी सिटीज़ को भी याद कर लो यार, कौन सी सिटी फेमस है कौन से शहर में। मैं ये नहीं बोलता पूरा इंडिया का ज्योग्राफर आपको बनना है, बट मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में है वो गलत नहीं होना चाहिए बस, ठीक है। मेरा सिर्फ यही पर्पज़ है पूरी सीरीज बनाने का, ठीक है ना। तो चलो अब देखो अलवर का आपको पता होना चाहिए कि अलवर है राजस्थान के अंदर, ठीक है। जब हम दिल्ली से हम जाते हैं तो शुरुआत में ही जो है आपका अलवर आ जाता है विद इन दो तीन घंटे के अंदर अंदर। तो ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे अलवर आपका है। अब देखो राजस्थान का इसमें कौन सा है, घाटी गांव का भाई मुझे नहीं पता कि कौन सा घाटी गांव में कौन सा Wildlife Sanctuary है, बट मैंने पेंच सुना है और सरिस्का सुना है और वन विहार भी सुना है, ठीक है। तो सरिस्का मैं कंफर्म हूँ कि राजस्थान में है, तो एक आपका हो जाएगा थ्री, तो ए का यहाँ पे थ्री ऑप्शन लगा लो यहाँ पे, ठीक है, कि ए का आपने मार्क कर दिया थ्री। उसके बाद भोपाल का आपको पता है, भोपाल का मैंने आपको बताया था वन विहार है यहाँ पे, तो बी का आपका हो जाएगा फोर। देखो इसमें ए का थ्री और बी का फोर कौन सा है, सी ऑप्शन आपका आ गया। बाय चांस आपको नहीं पता चले अगर कि भाई भोपाल वन विहार में है, पेंच का तो आपको पता है, नागपुर मैंने आपको बताया था महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे आपका पेंच पड़ता है, और नागपुर जो है वो बिल्कुल आपका, एक सेकेंड, यार ये मैप भी ऐसा हो गया, सॉरी। ये आपका मध्य प्रदेश है, ये आपका बॉर्डर है यहाँ पे, और आपका ये वा यहाँ पे जो है ये आपका पेंच पड़ता है, ये थोड़ा सा मध्य प्रदेश में है, थोड़ा सा महाराष्ट्र में, और नागपुर जो है आपका महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर के बिल्कुल पास है, तो इसका सी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में है और स्टेट आपको देखना है। देखो क्वेश्चन वर्ल्ड हेरिटेज साइट का है, बट मैं फिर भी जो है इसको National Park के हेल्प से इस हम ठीक कर देंगे, ठीक है, सही कर देंगे आंसर। मानस का मैंने आपको बताया था असम के अंदर है, ठीक है, तो मानस का लगा दो सीधा असम से मिला दो, यानी ए का थ्री हो गया, तो ए का थ्री कर दो यहाँ पे। ए का थ्री कौन से कौन से में है, बी ऑप्शन में है या डी में है, बाकी दो को काट दो। अब यहाँ से हमें ये पता चल गया ए का तो थ्री है और डी का टू है, डी का यानी यहाँ से आ गया आपका टू। नंदा देवी का तो हमें पता ही है, नंदा देवी National Park उत्तराखंड में है, ठीक है। अब यहाँ पे दो बचते हैं, महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स और ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट पट्टादिकल। अब मुझे इसका पता ही नहीं है भाई, ठीक है, कि ये क्या है, बट मुझे इतना कन्फर्म है महाबोधि कॉम्प्लेक्स जो है आपका बुद्धा से रिलेटेड है और वो बिहार में पड़ता है आपका, ठीक है। तो बी का अगर वन लगाओगे आपका आंसर बी सही हो जाएगा। Which of the following national park is located near Chamoli, ठीक है, सी डी ए दो हज़ार सात का क्वेश्चन है। हालांकि हमने देखो यहाँ पे हमने पढ़ा नहीं है चमोली के बारे में, बट फिर भी हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। यही चीज़ मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कि क्वेश्चन कोई भी आए पहले उसको घबराना नहीं है, उसको देख के जो है आपको पहले ये देखना है कि यार कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो देखने से आप कर दोगे कि हाँ यार ये तो मुझे आता है, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं इनके ऊपर आपको डाउट होगा कि यार ये पढ़ा था नहीं पढ़ा था। इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें हमें एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करना है, ठीक है। अब देखो चमोली का नाम बहुत बार न्यूज़ में आता है, चमोली में बादल फट गया, चमोली में डैम टूट गया, चमोली में जो है ये हो गया, बरसात आ गई, फलाना ढिमकाना, ठीक है। तो चमोली बहुत फेमस है, उत्तराखंड का एक जो है डिस्ट्रिक्ट है Chamoli. I am not sure कि डिस्ट्रिक्ट है या नहीं, बट मुझे लगता है डिस्ट्रिक्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है, ठीक है। तो चमोली आपका हो गया उत्तराखंड में। तो दुधवा का मैंने बताया था आपको, दुधवा तो उत्तर प्रदेश में, तो काट दो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ग्रेट हिमालय National Park, ये भी आपको काट दो। क्यों काट दो? क्योंकि ये आपका हिमाचल प्रदेश में। अब बचता है जिम कॉर्बेट National Park और नंदा देवी National Park. इसी तरह से यूपीएससी क्वेश्चंस आपके फॉर्म करती है गाइज, यही चीज़ मैं आपको सिखाना चाहता हूँ। उनको बस थोड़ा सा बुद्धि वाला बंदा चाहिए बस, कि भाई क्वेश्चन देखे और एलिमिनेट करे वो सीधा। अब दुधवा का तो कोई काम ही नहीं, उत्तराखंड से लेना देना ही नहीं है, नेशनल ग्रेट हिमालय का भी काम नहीं है। अब इन्होंने यहाँ पे जो है पास पास की चीज़ें इसलिए दी हैं ताकि आपको कंफ्यूज कर सकें, तभी तो आप गलत करके आओगे। यूपीएससी तो चाहता है आप क्वेश्चन गलत करो, है ना। जिम कॉर्बेट मैंने आपको बताया था कि जिम कॉर्बेट जो है वो आपका उत्तर प्रदेश के पास वाला जो है रीजन में पड़ता है आपका, जो ये वाला यहाँ पे है, एक सेकेंड इधर पड़ता है, ठीक है। अब ये उत्तर प्रदेश के पास वाला जो रीजन है यहाँ पे आपका पड़ेगा, यहाँ पे इधर वाले रीजन में, लेकिन बादल वादल फटता है और काफ़ी सारा जो है पानी उससे बह के आता है, तो वो ऊपर वाले रीजन से आता है। तो आपका चमोली जो है, जहाँ तक मेरा आइडिया इस वाले रीजन में पड़ता होगा, तो ऊपर इसका जो है इसका आंसर हो जाएगा आपका नंदा देवी National Park, ठीक है ना। चलो, Nanda Devi National Park is national park situated around the peak of Nanda Devi, situated in Chamoli district of Uttarakhand, ठीक है गाइस। चलो अगला क्वेश्चन, Which of the following statement is correct, ठीक है, 2009 CDS का क्वेश्चन है। Jim Corbett National Park was the oldest National Park, ये मैंने आपको बताया था कि ओल्डेस्ट National Park आपका है ये, ठीक है। उसके बाद, अ, सेकंड स्टेटमेंट है आपकी, it was one of the 9 tiger reserves created at the launch of Project Tiger in 1973। अब देखो जो, अ, प्रोजेक्ट टाइगर जो लॉन्च किया गया था, एक चीज़ मैं और आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, यहाँ पे कल मैंने जो बायोस्फीयर रिजर्व वाली वीडियो बता, बनाई थी उसमें मैंने बताया था आपको कि National Park का जो है एक स्पेशल, स्पेशल importance होता है, वहाँ की कुछ स्पेशल जो है जानवरों के लिए जो है बनाया जाता है। अब उत्तराखंड में जो है जिम कॉर्बेट वो प्रोजेक्ट टाइगर के लिए काफ़ी फेमस है। तो 1973 में जो है ये भी one of the 9 tiger reserves के अंदर जो है इसको फॉर्मेशन हुई थी, मतलब इसको इंक्लूड किया गया था। Initially it was named as the Hailey National Park, ये भी स्टेटमेंट सही है, तो तीनों स्टेटमेंट ठीक है इसमें। अगला है आपका which of the following correct sequence of the tiger reserve from the north to south. अब ये देखो जितने भी आपके क्वेश्चन आ रहे हैं ना नॉर्थ से साउथ के आ रहे हैं, हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ ले ईस्ट से वेस्ट पूछ ले या वेस्ट से ईस्ट पूछ ले, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कुछ स्टेट के जो है National Park आपको कुछ ही है, ज़्यादा नहीं है, कुछ कुछ है, तो वो आपको याद करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे देखो ऑप्शंस में दिए हैं दुधवा, कान्हा, इंद्रावती और बांदीपुर, ठीक है। मुझे ये पता है कि भाई इन ऑप्शंस के अंदर, क्योंकि चारों में से ऊपर आगे पीछे करके इन्होंने दिए हैं, मुझे पता है कि बांदीपुर जो है बहुत नीचे पड़ता है, कर्नाटका वाले रीजन में पड़ता है बांदीपुर, ठीक है। तो मैं सबसे पह-, आखिरी में जो आएगा बांदीपुर आएगा। अब देखो सबसे आखिरी में बांदीपुर या तो ए ऑप्शन में है या आपका डी ऑप्शन के अंदर है, ठीक है। सबसे ऊपर मुझे पता है कि दुधवा आएगा, क्योंकि दुधवा आपका उत्तर प्रदेश में है, बाकी कान्हा आपका मध्य प्रदेश में, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। तो ए ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको ये लग रहा होगा कि मुझे इतनी चीज़ें कैसे पता है, गाइस ये बहुत आसान है, मैंने काफ़ी टाइम धीरे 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 धीरे, क्योंकि देखो एकदम से अगर आप पढ़ोगे तो याद कभी भी नहीं होगा, थोड़े थोड़े कर लो, जैसे एक बार आप जम्मू कश्मीर के याद कर लो, फिर आप उसके कर लो। मुझे ऑलमोस्ट, अ, सभी के सभी याद है, आप नाम दोगे एलिमिनेट तो मैं 500% कर दूंगा, क्वेश्चन गलत नहीं होगा इसके ऊपर, ठीक है। तो ये आपको भी नॉलेज हो जाएगी, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस करते रहो। अगला है आपका consider the following sanctuaries of India, Periyar, Dachigam, Sariska, Kanha. अब इनको जो है साउथ से नॉर्थ लगाना है, देखा खेल गया ना upsc यहाँ पे, इन्होंने बोल दिया साउथ से नॉर्थ लगाओ, यानी नीचे से ऊपर लगाना है। तो सबसे नीचे वाला पहले हमें चूज करना है, इसमें क्या है, ठीक है। अगेन मैंने आपको बताया था पेरियार सबसे नीचे है, ठीक है। साउथ वाले तो कर ही लो यार, साउथ वाले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पहले नंबर पे आ जाएगा 1। अब देखो 1 के बाद इसमें 4 दिया हुआ है तो इसमें भी 4 आ जाएगा, तो इन दोनों में से आंसर होगा आपका, इसको काट दो और इसको काट दो, ठीक है। वन, वन आ गया, उसके बाद 4 आ गया आपका। 4 में क्या है आपका, कान्हा है। अब आपको पता है सरिस्का तो राजस्थान में, लेकिन दाचिंगम जो है वो है आपका जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो सबसे लास्ट में क्या आएगा, 2, तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। Then है आपका Mahatma Gandhi National Marine, Marine Park is located, इसका आंसर आपका आ जाएगा पोर्ट ब्लेयर। मैंने बताया था ना, न-, सबसे लास्ट वाला याद कर लो, महात्मा गांधी मरीन वाला, वो यही है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है, एक सेकंड चलते हैं मैप के ऊपर।
कि भाई ये छोटी सी टिंचू सी तो जगह है, इसमें इतने सारे जो है National Park कैसे हो सकते हैं, ठीक है। अब देखिए National Park जो है वो मैंने दोबारा आपको बता रहा हूँ कि कुछ पर्टिकुलर, अ, फोना और फ्लोरा के लिए जो है बेसिकली बनाए जाते हैं, ठीक है, to conserve them. For example Gir National Park है, वो लायंस की कंजर्वेशन के लिए बनाया गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। तो ये छोटी सी जगह आपको वैसे लग रही है, बट National Park का जो एरिया बहुत छोटा भी हो सकता है, कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि thousands of kilometre square kilometre में हो, तो इसलिए जो है नो National Park है आपके छोटे से एरिया में, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना आप। चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं, कहाँ गए भाई, अ, हाँ, तो यहाँ पे Mahatma Gandhi marine National Park आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका National Park और Wildlife Sanctuary दे रखी है, यहाँ पे स्टेट दे रखे हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी करते हैं। इंद्रावती को मिला दो छत्तीसगढ़ से, आपको पता ही है, ठीक है। उसके बाद आपका दो है यहाँ पे, साइलेंट वैली और वैली ऑफ फ्लावर्स है, ठीक है। अब फ्लावर्स कहाँ पे होंगे, जहाँ पे अच्छी बारिश होगी, सब कुछ बढ़िया होगा, ठीक है। तो इसको याद रखना पड़ेगा आपको, दोनों कंफ्यूजिंग है, साइलेंट वैली और valley of flowers. Valley of flower जो है आपका वो है आपका उत्तराखंड के अंदर, ठीक है, और साइलेंट वैली है आपका केरला के अंदर, तो आपका बी आंसर सही हो जाएगा। अगला है नॉर्थ से साउथ लगाने दोबारा से, कॉर्बेट आपका उत्तराखंड का हो गया, सरिस्का आपका राजस्थान का, सिमलीपाल आपका उड़ीसा का और पेरियार आपका केरला का, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका कांगेर घाटी National Park, Nagarhole, Kugti Wildlife Sanctuary और सुल्तानपुर बर्ड, बर्ड sanctuary. अब इस तरीके का क्वेश्चन अगर आ जाए तो उसको कैसे आप करोगे, सुल्तानपुर आपको याद नहीं रहेगा, ठीक है, बाकी सुल्तानपुर National Park हरियाणा में है, बट फिर भी अगर याद नहीं रहे, मुझे कुग-, कुगती का नहीं पता भाई कहाँ पे, बट फिर भी हम इसको सोल्व करने की कोशिश करेंगे। कांगेर घाटी का मुझे पता है कंफर्म 200%, कांगेर घाटी आपका जो है छत्तीसगढ़ में है, तीन ही है। कांगेर घाटी आपका है, उसके बाद आपका इंद्रावती है और एक और है भाई कौन सा है, ठीक है। देन आपका नागरहोल आपका मुझे पता है, नागरहोल आपका कर्नाटका का आ जाएगा। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है, देखो अब इसमें ना साउथ में कंफ्यूज हो सकते हो, हो सकता है केरला लिख देते, पर केरला कैसे लिख देंगे, है तो कर्नाटका में, तो कर्नाटका ही लिखना पड़ेगा। तो ए का वन और बी का फोर, ए का वन और बी का फोर देख लो किसमें है, एक ही ऑप्शन है आपका, दो ऑप्शन अगर आपको पता है तो upsc को भी पता है, इतने ज़्यादा नहीं याद रहते हैं, तो क्वेश्चन जो है आसान बनाती है। चलो आ, ये क्वेश्चन तो हो गया, सॉरी रिपीटेड स्लाइड है। अगेन ये आ गया आपका यहाँ पे Wildlife Sanctuary और स्टेट दिया हुआ है। अब इसमें मुझे ओरांग का पता है और कांगेर घाटी का पता है, ठीक है, बाकी दो का नहीं पता है, बट फिर भी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओरांग सेंचुरी जो है आपकी असम के अंदर है, सी का वन हो गया आपका, टू सॉरी सी का टू देखो इसमें किसमें है, या तो ऑप्शन डी में है या ऑप्शन बी में है, तो इन दोनों काट दो। अब यहाँ से सी का टू आपका आ गया, तो दूसरा कॉमन क्या है, ए का फोर आ गया यहाँ पे, ठीक है, तो ए का फोर आ गया यहाँ पे, यानी बोंदला Wildlife Sanctuary जो है गोवा के अंदर है। दूसरा मुझे पता है कांगेर घाटी छत्तीसगढ़ में है, तो बी का थ्री हो जाएगा, ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका which of the following is located in the Bastar region. Bastar मैंने आपको बताया था, जो Mahanadi वाली वीडियो हमने ब-, करी थी उसमें मैंने आपको बताया था बस्तर जो आपका छत्तीसगढ़ में पड़ता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंद्रावती National Park जो आपका बत-, बस्तर में पड़ता है। राजा जी आपका उत्तराखंड में है, दांदेली का मुझे याद नहीं है भाई, बांधवगढ़ जो है आपका ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। चलो Which of the following has the maximum number of national parks, ठीक है, अंडमान निकोबार आइलैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय। सबसे ज़्यादा वैसे तो है मध्य प्रदेश में 10 हैं, बट ऑप्शन में मध्य प्रदेश नहीं है तो अंडमान निकोबार में 9 है, याद रखना। चलो, Gir is famous for lion, ठीक है, एशियाटिक लायन के लिए बहुत फेमस है गिर। अगला है आपका great Himalayan national park, Harnia high altitude national park, valley of flowers national park. Harnia नहीं है भाई, ये हेमिस है यहाँ पे, एक second, Hemis high altitude national park, ठीक है। ग्रेट हिमालयन वाला हिमा-, अ, हिमाचल प्रदेश के अंदर है, आपको पता ही है, ठीक है, ये वाला ठीक है बिल्कुल। हेमिस जो है वो जम्मू कश्मीर में, ये भी ठीक है। तीसरा जो है valley of flowers national park Uttarakhand में, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है ना। तो डी आंसर आपका इसका यहाँ पे हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है guys, thank you so much. ये थे आपके National Park की वीडियो और क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। लेक्चर 16 के विनर है गोरख सिंह। प्लीज़ आप अपना रिवॉर्ड कलेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके हमें nine zero five zero five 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 eight five eight हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और इस लेक्चर का जो पीडीएफ है आपको Free Telegram Group पे मिल जाएगा, link in the description below. Go check it out now and join that group also. Thank you so much. जय हिंद, वंदे भारत।